हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों। Shahrukh Khan के बेटे Aryan Khan ड्रग केस मामले में एक Breaking news आपको देना है और Breaking news ये है कि Karan johar को एक टॉप लॉयर के साथ, एडवोकेट के साथ मन्नत जाते हुए देखा गया है। मन्नत यानी कि Shahrukh Khan के घर में जाते हुए देखा गया है। यानी कि Shahrukh Khan अब एक और टॉप लॉयर की सहायता लेने जा रहे हैं Aryan Khan को जेल से बाहर निकालने के लिए। तो दोस्तों, क्या अब Shahrukh Khan को Adv Satish Manshinde पर अब उतना यकीन नहीं रह गया, या फिर हो सकता है वो चाहते हैं और एक टॉप लॉयर Satish Manshinde को हेल्प करें Aryan Khan को जेल से बाहर निकालने के लिए। दोस्तों, ये जो टॉप लॉयर हैं इनका नाम है रुस्तम एन मुल्ला। ये भी बहुत ही, अ, नामी एडवोकेट हैं, बहुत ही टॉप लॉयर आप कह सकते हैं। तो इनको देखा गया है Karan johar के साथ Shahrukh Khan के घर जाते हुए। तो देखिए दोस्तों, अभी भी, अ, Aryan Khan जेल से बाहर नहीं निकल पाए हैं। वो अभी भी आर्थर रोड जो जेल है वहाँ पे अभी बंद हैं। और Satish Manshinde जो कि बहुत ही, अ, नामी वकील हैं, उन्होंने बहुत कोशिश लगाई, जान अपनी लगा दी Aryan Khan को बेल दिलाने के लिए, लेकिन Aryan Khan को बेल नहीं मिला। तो और अब देखें कितने दिन Aryan Khan को जेल में रहना होगा, कब बेल दिला पाते हैं, ये तो आगे आने वाली बात है, अब देखें क्या होता है। लेकिन बड़ी न्यूज़ ये है दोस्तों कि Shahrukh Khan के घर में एक टॉप लॉयर गए हैं और अब लग रहा है ये दो टॉप लॉयर मिल के कोशिश करेंगे Aryan Khan को निकालने के लिए। लेकिन NCB ने भी अपना ये केस बहुत ही स्ट्रांग बना के रखा है। अगर स्ट्रांग नहीं बनाया होता दोस्तों तो बेल मिल गई होती। जब कोर्ट ने बेल नहीं दिया है, यानी कि NCB ने जो एविडेंसेस दिखाए हैं या दिए हैं कोर्ट में, उन्होंने, अ, दिखाए हैं, अ, उससे कोर्ट काफ़ी प्रभावित हुई है और कोर्ट उसमें कन्विंस्ड भी है, इसीलिए बेल नहीं दी गई है। तो दोस्तों, बहुत सारे, अ, लोग हैं जो क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं NCB को। आज दोस्तों एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी किया गया NCB द्वारा और sameer wankhede ने साफ-साफ कह दिया कि ये उनकी जीत है, यानी कि NCB की जीत है, क्योंकि अगर बेल नहीं दिया है कोर्ट ने तो यानी कि NCB ने जो एविडेंसेस प्रोड्यूस किए थे कोर्ट में उससे कोर्ट कन्विंस्ड है। तो लोग चाहे जो भी कहें, लेकिन NCB का केस बहुत स्ट्रांग उन्होंने बना के रखा है और देखें आगे क्या होता है दोस्तों। तो दोस्तों बने रहिएगा मेरे इस चैनल से, जैसे जैसे और इन्फॉर्मेशन आएगी मैं आपको देता रहूँगा। मिलता हूँ अगले वीडियो में, बाय बाय।